Hello friends, most welcome to my channel beauty and hair styles. आज की जो क्लास है वो कम्प्लीटली बेस्ड है primer के ऊपर। Primer से रिलेटेड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं, बहुत ज़्यादा जो माइंड में चलता रहता है कि ये करें वो करें, अगर primer ना हो तो क्या करें, किस तरह से यूज़ करें, तो बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, है ना। तो सबसे पहले मैं आपको primer के बारे में बताती हूँ, फिर आपके क्वेश्चंस, मेरे पास यहाँ बहुत सारे क्वेश्चंस आने हुए मैं सॉर्ट करूँगी। तो primer, आज की क्लास कम्प्लीटली primer के ऊपर बेस्ड है। तो primer क्या होते हैं, देखिए फ्रेंड्स, आपने कभी देखा होगा कि जब पेंट करते हैं, जैसे कि ये जो हमारे डोर्स होते हैं इन पे पेंट करते हैं तो पहले primer किया जाता है ना। Primer से क्या होता है, जो पेंट करते हैं ना वो लॉन्ग लास्टिंग बन जाता है, ताकि उस पर डर्ट कम इफ़ेक्ट करे या एटमॉस्फेयर का इफ़ेक्ट इतना ज़्यादा ना हो, हमारी वुड ख़राब ना हो। तो बहुत सारे रीजंस हैं लॉन्ग लास्टिंग बने, तो इस वजह से primer का यूज़ किया जाता है। तो सेम काम primer हमारे मेकअप में भी करता है। अब देखिए, मेरे पास यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं primer से रिलेटेड। तो primer करेगा क्या, यहाँ पे सबसे पहले हम अच्छे जो ब्रांड का primer है वो कौन से, जो लोरियल का primer है वो बहुत ही अच्छा है, मैक का primer बहुत अमेजिंग रिजल्ट्स हैं। इसके अलावा हमारे पास मेकअप स्टूडियो का primer और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देते हैं। तो ये हमारे प्राइमर्स हैं। और इसके अलावा हमारे पास जो हमारे प्राइमर्स होते हैं, स्विस ब्यूटी का भी primer होता है, ये भी बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। तो primer जब आप लें तो एक अच्छी कंपनी का बाय करें। देखिए, primer को जब आप बाय करते हैं ना, चाहे वो किसी भी कंपनी का है, जब आप primer को बाय करते हैं ना तो एक चीज़ ध्यान रखें, थोड़ा सा हल्का सा primer लें और उसे ना अपने यहाँ पे लगा के देखें। अगर वो ऑयली ऑयली हो रहा है और थोड़ा सा अजीब सी फिनिशिंग दे रहा है, आपको हाइड्रेटेड ज़्यादा लग रहा है, तो उसे ना लें, ठीक है, क्योंकि primer पे लगता है। जो primer होता है ना वो एकदम से अच्छे स्मूथ फिनिशिंग देता है। जो अच्छे primer नहीं होते वो स्मूथ फिनिशिंग नहीं देते। Primer से ही आपका फेस पहली बात तो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाता है। Primer क्या करता है, primer का सबसे बड़ा काम क्या होता है, एक तो आपके जो फाउंडेशन होता है और जो आपका फेस होता है उसके बीच में एक लेयर बना देता है। तो लेयर बनने से क्या होता है कि अगर आपके मेकअप में अगर आपका फेस कोई ऑयल रिलीज़ कर रहा है तो आप वो आपके फाउंडेशन के साथ मिक्स नहीं होता। अगर फाउंडेशन मिक्स हो जाता है तो फाउंडेशन ऑक्सीडाइज हो जाता है। फाउंडेशन ऑक्सीडाइज होने से क्या होगा, आपका मेकअप काला हो जाएगा, काला पड़ जाएगा। इस वजह से क्या करें कि primer का यूज़ ज़रूर करें।
सेकेंडली कि ये जो प्राइमर्स होते हैं बहुत ही अच्छे अच्छे ब्रांड्स के आते हैं, तो अच्छे ब्रांड का ही primer यूज़ करें। बिल्कुल इस पे मत जाएं कि नहीं मुझे ये यूज़ नहीं करना, मुझे थोड़ा सा ऐसे मत करें। Primer अच्छे ब्रांड का होना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, क्योंकि अगर primer अच्छा है तो मेकअप ऑब्वियसली लॉन्ग लास्टिंग रहेगा और अच्छा रहेगा। Primer का काम ही लॉन्ग लास्टिंग रखना होता है मेकअप को। नेक्स्ट, आपके जो पोर्स होते हैं, पोर्स हर एक हर एक के पर्सन्स पे होते हैं, कुछ के दिखाई देते हैं, कुछ के नहीं दिखाई देते। जैसे मेरी स्किन है, मेरी स्किन पे भी पोर्स हैं। पोर्स क्या होते हैं, जो जो आपकी स्किन पे हेयर हेयर्स आते हैं ना, वो हेयर जहाँ से आ रहा है, वो जो पॉइंट होता है वो पोर होता है। तो आपके फेस पे, यानी हर एक पर्सन के फेस पे पोर्स होते हैं, उन पोर्स को स्मूथ कर देता है primer. मान लीजिए आपने primer नहीं लगाया, आपने डायरेक्ट फाउंडेशन लगा लिया, एक तो उसके ऑक्सीडाइज होने के चांस ज़्यादा हो जाएंगे, ऊपर से वो जो फाउंडेशन है ना आपके पोर्स में अंदर धंस जाएगा, चला जाएगा और आपके पोर्स जो है वो आ, मैले हो जाएंगे या धंस जाएंगे, फाउंडेशन फंस जाएगा उसके अंदर। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, इसी वजह से primer ज़रूर लगाना है, जो कि एक स्मूथ फिनिशिंग दे देता है आपके मेकअप से पहले, आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है और बहुत अच्छी रेडिएंट लुक देता है। नेक्स्ट है कि यहाँ पे देखिए बहुत सारे पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनके पोर्स बड़े होते हैं, खुले हुए होते हैं। यहाँ पे आपके मैं कुछ क्वेश्चंस सॉर्ट आउट कर रही हूँ कि अग, आ, क्या आप डेली primer यूज़ कर सकते हो। मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं यहाँ पे, तो मैं उसको सॉर्ट आउट करूँगी क्या मैं डेली primer यूज़ कर सकती हूँ। देखिए, अगर आपके पोर्स बड़े हैं, यानी कि ओपन हैं और बड़े हैं, जो कि ईजिली विजिबल हो रहे हैं, तब आप primer यूज़ कर सकते हो डेली। लेकिन अगर आपके फेस पे कोई प्रॉब्लम नहीं है तो डेली primer यूज़ मत करें। अगर पोर्स, कहीं के पोर्स जो होते हैं ना फट जाते हैं, तो अगर आपके पोर्स बड़े हैं, ओपन हैं, ईजिली विजिबल हो रहे हैं, उसके अंदर डस्ट जाने के चांसेस या धूल मिट्टी के चांसेस ज़्यादा हैं, तो आप क्या करें कि डेली primer आप यूज़ कर सकते हो। एक तो ये है कि क्या मैं डेली primer ऑब्वियसली कर सकते हो, लेकिन अगर प्रॉब्लम है तो। नेक्स्ट कि मॉइस्चराइज़र पहले लगाएं या primer पहले लगाएं।
ऑब्वियसली जब भी आपको मॉइस्चराइज़र लगाना है या फेस सीरम लगाना है, वो primer से पहले लगाएं, मॉइस्चराइज़र पहले लगाएं और फिर primer लगाएं। ये नहीं है कि आपने मॉइस्चराइज़र जो है बाद में लगा लिया, पहले primer लगा लिया, ऐसा नहीं है। पहले मॉइस्चराइज़र, मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी है। क्या मॉइस्चराइज़ करना ज़रूरी है? ऑब्वियसली यार मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी है, वरना फिर उसकी वजह से फाउंड मेकअप की वजह से आपकी स्किन ड्राई हो सकती है। मॉइस्चराइज़र आपकी एक तो आपके मेकअप को स्मूथ बनाएगा, आपके स्किन को सॉफ्ट रखेगा और बहुत ही अच्छा इफेक्ट देगा। तो मॉइस्चराइज़र क्या है, ज़रूरी है primer से पहले लगाना, और उसको पहले लगाएं और primer को बाद में लगाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि क्या मैं टोनर टोनर कब यूज़ करें, पहले यूज़ करें या बाद में यूज़ करें? और अगर मैं टोनर ही लगा लूँ और primer ना लगाऊं तो? देखिए टोनर, सबसे पहले टोनर, अगर टोनर मॉइस्चराइज़र primer तीनों की बात करें तो सबसे पहले टोनर लगाना है, फिर मॉइस्चराइज़र लगाना है और फिर primer लगाना है। टोनर क्या करता है, आपके जो पोर्स होते हैं ना, जो फैले हुए होते हैं, खुले हुए ओपन होते हैं, उन्हें श्रिंक कर देता है, उनको थोड़ा सा क्लोज। पोर्स कभी प्रॉपरली क्लोज नहीं हो सकते, एक चीज़ और ध्यान रखना, पोर्स को आप क्लोज नहीं कर सकते, आप उन्हें श्रिंक कर सकते हो, मिनिमाइज कर सकते हो, क्लोज नहीं कर सकते, पोर्स क्लोज नहीं होते, ठीक है, हर किसी के। तो सबसे पहले आप टोनर लगाओगे, अगर आपको तीनों चीज़ें लगानी है तो पहले टोनर लगाओ, फिर मॉइस्चराइज़र लगाओ एंड then primer का यूज़ करो, ठीक है। और एक चीज़ और कि ये कहते हैं कि अगर मैं टोनर ही लगा लूँ और primer ना लगाऊं तो बिल्कुल भी नहीं, क्या चल जाएगा, क्या ये रिस्पॉन्स करेगा? बिल्कुल भी नहीं करेगा। कि आपको टोनर जो है, टोनर आपके पोर्स को मिनिमाइज करेगा, सिर्फ आपके प्रोटेक्शन नहीं देगा आपके मेकअप को। तो टोनर अलग चीज़ है और primer अलग चीज़ है, दोनों को मिक्स करने की कोशिश मत कीजिए। टोनर को अलग रखें और primer को अलग रखें। टोनर मॉइस्चराइज़र से पहले लगाएं, देन मॉइस्चराइज़र देन primer. लेकिन अगर आप ये कोशिश कर रहे हो कि मैं primer नहीं लगाऊं और सिर्फ टोनर टोनर लगाऊं, तो ऐसा मत कीजिए। ऐसा करोगे तो बिल्कुल रिजल्ट अच्छे नहीं आएंगे। नेक्स्ट, किस एज में हमें primer यूज़ करना चाहिए? देखिए, primer के यूज़ करने की एज तो ये है कि जो बच्चे होते हैं, मान लीजिए आप ट्वेंटी के हो, ट्वेंटी मान ट्वेंटी के ऑलमोस्ट मैक्सिमम कुछ गर्ल्स होती हैं जो उनको मेकअप करने का बहुत ज़्यादा शौक होता है तो वो जल्दी मेकअप करना स्टार्ट कर देती हैं। लेकिन क्या होता है ना कि वो वैसे मेकअप नहीं करती है, हैवी मेकअप नहीं करती हैं, बिल्कुल लाइट मेकअप करती हैं, और वो भी कुछ क्रीम लगा लिया या नॉर्मल लिपस्टिक लगा ली, तो इसके लिए तो primer की ज़रूरत है नहीं है।
बाकी अगर आप प्रॉपर मेकअप करवा रहे हो तो ट्वेंटी प्लस के बाद आप primer, यानी ट्वेंटी प्लस के बाद आप कर सकते हो, primer लगा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप ट्वेंटी से थोड़े से डाउन भी हो तब भी आप, ऐसी बात नहीं, primer कोई हार्म नहीं करता, बस आपके मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग लगता रखता है। अगर आप में मेकअप करवा रहे हो तो लॉन्ग लास्टिंग रखना चाहते हो तो primer का यूज़ कर सकते हो, सो कोई हार्म नहीं, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और primer का ये है कि प्रोटेक्शन ही देगा आपके फेस को, आपको फाउंडेशन को आपके पोर्स के अंदर फंसने से रोकेगा, तो यही काम करेगा। तो ट्वेंटी प्लस भी आप यूज़ कर सकते हो, अगर उससे पहले मेकअप कर रहे हो तो भी कर सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट कि होममेड primer कोई मैं आप बताऊं, होममेड primer, तो देखिए होममेड primer सबसे अच्छा है एलोवेरा जेल। ईजिली आपको, आप घर पे भी बना सकते हो, आपके एलोवेरा प्लांट है ना, आप घर पे इजीली बना सकते हो एलोवेरा जेल। उन्होंने क्वेश्चन था कि एलो टेन रुपीज़ में कोई अगर मैं बना सकूं primer, तो देखिए इससे अच्छा तो कोई नहीं है। एलोवेरा जेल में हल्का सा मॉइस्चराइज़र डालो और उसे डेली यूज़ करो, इससे अच्छा primer कोई नहीं है डेली यूज़ के लिए। आप होममेड primer है ये आपका, बिल्कुल प्रोटेक्शन देगा बहुत अच्छी। लेकिन मेकअप में आप ये नहीं कर सकते, मेकअप में आपको प्रॉपर primer लगाना पड़ेगा। डेली के लिए आप aloe vera gel plus moisturiser use करो, आ, या फिर अगर आपके पास एलोवेरा जेल आप घर पे भी आसानी से बना सकते हो, आपके पास एलोवेरा प्लांट है तो, आ, या फिर एलोवेरा, मैं आपको I hope so कि आ, मैं कभी आपको एलोवेरा जेल भी बनाना बताऊंगी, आ, लेकिन आप घर पे इजीली बना सकते हो, ठीक है। तो होममेड primer तो यही है। नेक्स्ट है, can I use skin primer and use toner? कि उनका कहने का मतलब है कि क्या मैं आ, जो स्किन primer है यानी टोनर का यूज़ कर सकती हूँ at the place of primer, primer का यानी primer की जगह पे अगर मैं टोनर का यूज़ कर लूँ। देखिए मैंने आपको ऑलरेडी पहले क्वेश्चन में ये क्लियर किया था कि आप जो है ना, आप primer का यूज़ कीजिए, लेकिन अगर आप टोनर को primer का अल्टरनेट समझ रहे हैं तो ये आप गलत समझ रहे हैं। टोनर अलग चीज़ है, primer अलग चीज़ है। ये मैं पहले भी बता चुकी हूँ। टोनर आपको श्रिंक करेगा सिर्फ अपने पोर्स को, आपके पोर्स को, और उसको मिनिमाइज़ करेगा, लेकिन प्राइम नहीं करेगा। Primer अलग चीज़ है, पहले toner then moisturiser then primer. Primer लगाना ज़रूरी है, तो आप primer ज़रूर यूज़ कीजिए, ये नहीं है कि आप बस टोनर से ही काम चला लें। नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट है कि क्या मैं सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर सकती हूँ primer की जगह पे मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाने के लिए? देखिए, मैं मानती हूँ कि सेटिंग स्प्रेज का यूज़ मेकअप को सेट करने के लिए किया जाता है या मेकअप फिक्सर्स का यूज़ किया जाता है। दो चीज़ होती हैं, एक तो होती है मेकअप सेटिंग स्प्रे, एक होता है मेकअप फिक्सर। दोनों अलग अलग चीज़ हैं, इस पॉइंट को ध्यान रखें। सेकेंडली, आप ये कह रहे हो कि क्या अगर आप उन्हें primer की जगह यूज़ कर सकते हो। Primer हम कब लगाते हैं? मॉइस्चराइज़र के बाद। आपने सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर दिया, सेटिंग स्प्रे किस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हो? मॉइस्चराइज़र को सेट करने के लिए। देखिए, मॉइस्चराइज़र तो ऑलरेडी आपके फेस में मर्ज हो जाएगा और आपकी स्किन के अंदर पेनिट्रेट हो जाएगा, ठीक है ना। आप उसके लिए सेटिंग स्प्रे का यूज़ नहीं कर सकते। Primer is different thing, setting spray is different thing, दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, कंफ्यूज मत हो। सेटिंग स्प्रे हम मेकअप को बीच में, ऐसी बात नहीं है कि हम मेकअप के बीच में सेटिंग स्प्रे का यूज़ नहीं कर सकते। मेकअप फिक्सर्स का यूज़ हम मेकअप के बाद करते हैं, लेकिन सेटिंग स्प्रे का यूज़ हम मेकअप से पहले, बीच में या फिर मेकअप के बाद, तीनों फॉर्म में कर सकते हैं। लेकिन मेकअप फिक्सर्स का यूज़ भी हम एंड में करते हैं, तो आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ primer की जगह पे नहीं कर सकते, ठीक है ना। इस चीज़ का ध्यान रखें। सेटिंग स्प्रे का यूज़ आप कब कर सकते हो? मान लीजिए आपने primer कर लिया, कलर करेक्शन कर लिया, अब आप सेटिंग स्प्रे कीजिए। किस चीज़ को करेक्ट करने के लिए, किस चीज़ को सेट करने के लिए जो आपने कलर करेक्शन किया है, आपने फाउंडेशन लगा लिया, अब आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर सकते हो। किस चीज़ के लिए? अपने फाउंडेशन को सेट करने के लिए। अगर आपने कंसीलर लगाया तब आप सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप आ, primer की जगह पे सेटिंग स्प्रे का यूज़ नहीं कर सकते। वो कोई अल्टरनेट नहीं है। सेटिंग स्प्रे primer का कोई अल्टरनेट नहीं है, दोनों ही अलग अलग चीज़ें हैं, तो दोनों को अलग रख के ही चलें, ठीक है। और फिक्सर्स का यूज़ भी बार बार फेस पे, यानी कि सेटिंग स्प्रे की जगह फिक्सर्स का यूज़ भी नहीं कर सकते। इसका आप, इससे आपका फेस बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा, आपका मेकअप बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा और आपको बोलने में भी प्रॉब्लम होगी, तो फिक्सर्स का यूज़ भी ज़्यादा नहीं करते, सेटिंग स्प्रे का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Lakme absolute blur perfect makeup primer और Lakme absolute blur perfect primer, क्या ये दोनों सेम हैं? जी हाँ, ये दोनों प्रोडक्ट्स जो हैं वो सेम हैं। ये primer बहुत अच्छा primer है। सबसे अच्छी बात है कि ये हर एक स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। Lakme absolute blur perfect makeup primer बोल दो या परफेक्ट primer बोल दो, दोनों सेम ही चीज़ है और दोनों सेम ही प्रोडक्ट है, लेकिन ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा है और हर एक स्किन टाइप के लिए सूटेबल है। तो देखिए, अगर आप अच्छी कंपनी का प्रोडक्ट लोगे तो वो अच्छा ही होगा, ठीक है ना। मैं कोई भी ऐसी कंपनी नहीं बता रही कि इस कंपनी का प्रोडक्ट ना लो, कि जो आपको अच्छा लगे ना आप उस कंपनी की तरफ जाओ और उसके प्रोडक्ट्स लो। तो फ्रेंड्स, primer से रिलेटेड जो है आपको ये जो सारे क्लियर हो गए होंगे डाउट्स।
और primer से आपको हर एक नॉलेज मिल गई होगी। और एक चीज़ और कि primer आपके स्किन टाइप के लिए भी होते हैं, स्किन टाइप के लिए कुछ आते हैं आपके मैट primer, स्किन टाइप्स के अकॉर्डिंग भी primer आते हैं, जिसके मैट primer, कुछ होते हैं हाइड्रेटिंग primer, कुछ होते हैं इल्यूमिनेटिंग primer. मैट primer का यूज़ आप ऑयली स्किन के लिए करते हो। देखिए हर एक चीज़ जो मैट लिखा हुआ है ना, मैट होते हैं जो मैट लिखा होगा या इससे रिलेटेड, तो वो ऑयली स्किन के लिए होते हैं। हाइड्रेटिंग जिसमें मॉइस्चर कंटेंट होगा, इस तरह के primer ये होते हैं ड्राई स्किन के लिए। नेक्स्ट है इल्यूमिनेटिंग primer. इल्यूमिनेटिंग primer अगर आपको थोड़ा सा शाइन चाहते हो अपने फेस पे, उस चीज़ के लिए होते हैं। तो फ्रेंड्स primer से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। Primer क्या करता है, किस तरह से यूज़ करना है, मेकअप में कहाँ यूज़ करना है, कब यूज़ करना है, सभी डाउट्स आपके क्लियर हो गए होंगे आज primer से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair styles मुझे सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.